देखे, अगर आपको कोई सरीज, हमने इंटरपोलेशन बताया, इंटरपोलेशन में कहा था कि वैलू दिव ही होती थी एक एक इक्वल इंटरवल में और बीच में एक टर्म, अन्नोन वैलू, मिसिंग नहीं, बीच की वैलू और निकल वाली हमने, उसके बीच में कोई में हैं, तो मिसिंग टर्म कैसे निकालेंगे?, तो देखे, हमसे लाग 100 की वैलू दिये, 101 की दिये, 102 की नहीं दिये, मिसिंग हो गया ना, 103 दिये, 104 दिये, पर दे लिख लेते हैं, फिर बात करते हैं, ठीक है, यानि यह X दिया है, और X के हिसाब से Y पराबर यह FX दिया तो टू पॉइंट चाहो तो जीरो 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 कर दो चुको चार डिजिट तक आगे यूज करना है फिर 101 की वैलू दिया है 2.0043 102 की वैलू नहीं दिया है इसको हमने Y2 माल लिया है 103 की वैलू है 2.0128 और 104 की वैलू है 2.0170 कितनी वैलू दी भी है 4 दी भी है देखो यह missing term वाला है यह वो fundamental theorem आफ difference calculus नहीं है वहाँ पर polynomial given होता है यहाँ polynomial नहीं value given है यह value given है ठीक है एक चीज़ और 4 value दी है न तो यह कह रहे है अगर 4 value दी हुई होगी ठीक है तो चौथा जो difference होगा चौथा जो forward difference उसकी value 0 होगी यह याद करिएगा जितनी value दी भी होती है उससे एक कम difference constant होता है और वो जो चौथी value होगी वो जो 0 होती है अगर 4 value दी है तो third difference यहाँ पर constant होगा याद करिएगा यह आप लिखेंगे as अब मैं difference निकालने जा रहा हूँ साउधान अब मैं निकालने जा जा दो delta fx इसमें से उसको मानस करेंगे हम डाइट लिखेंगे हम को है मानस करें तो इसमें मानस करेंगे तो आएगा 0.0043 आएगा इसमें से उसको करेंगे तो आएगा بीच में लिखेंगे याँ पर इसके इसके बीच में ठीक है जा हो तो ऐसे arrow बना दू इसके इसके बीच में लिखेंगे एक line में होना चाहिए एधाना किए arrow ऐसा बनाइएगा ये कितना ऐगा Y2 minus 2.0043 इसके इसके बीच में लिखेंगे तो आएगा 2.0128-y2 इसको लिखेंगे तो ये वैलू आएगी आपकी 0.0042 ठीक है लिख लिया अब डेल्टा स्क्वार एफेक्स करिए कभी कभी क्या होता है आपकी कॉपी मैंसे नहीं आएगा तो उसको लेटरल करके लिखिएगा ठीक है मतलब सीधा अगर वो लाइन में चाहिए अगर सीधी कॉपी में ना आए तो उसको टेढ़ा करके लगाएगा डेल्टा स्क्वार करेंगे तो इसमें से इसको मानस करेंगे हम डायर लिखतें कोई दिक्कत अब आप मानस करिएगा इसमें इसको मानस करेंगे तो आएगा 2.0-2.086 ये इसके इसके प्रिंटिंग इंडिया की बुक है जिसके पहले पेज पर लिखा होता है कि we have taken all the precautions in publishing the copy but book but if still any mistake is there then I am not responsible, पहले लिख देते हैं, US में नहीं कह सकते हैं, वो कहते हैं तुमने च्छापा है तुम ही responsible हो, तीक है, इसमें से इसको मानस करेंगे, तो आएगा y2-2.0086, अब difference निकाली है, और डेल्टा 3fx निकालेंगे, इसमें से इसको मानस करेंगे, तो आएगा 6.0257-y2, और इसमें से इसको मानस करेंगे, तो आएगा 3y2-6.0257, फिर fourth difference निकालेंगे, डेल्टा 4fx, इसमें से इसको मानस करेंगे, तो आएगा 6y2-12.0514, यह मानस करके आप कि हो सकता कहीं पर डिजिट में गरवड़ हो अब आप कहेंगे आपने क्यों नहीं किया हमारे पास चेटिंग के लिए मेटरियल था तो काय करें हो अब तुम्हारे पास नहीं तो तुम करो अपना देखो ध्यान से अब आप कहेंगे कि as delta 4fx का मान क्या होगा यहां पर 0 तो आप 6y2 माइनस 12.0514 को 0 कर दो यहां y2 कमान निकाल आएगा 2.0086 एप्रॉक्समेट वैलू जो निकलेगी एप्रॉक्समेट तो इस प्रकार से हम फारवर्ड डिफ्रेंस टेबल का इस्तेमाल करके एक मिसिंग टर्म की वैलू निकाल सकते हैं यह equation based on the missing term of any series स्वंच में आई बार नहीं करिए इसको